सामयिक का प्रत्याख्यान कर लेंगे। करेमि भन्ते सामा इयं सावज्जं जोगं पच्चखामि जाओ नियमं मुहूर्तम एकं पज्वासामि दुविहं तिविहेणं न करेमि न कार्वेमि मनसा वयसा कायसा तस्य भन्ते परिकमामि निंदामि गरिहामि अप्पाणं वोसिरामि। एक सामायिक कालमान तक पांच आश्रव अठारह पाप सेवन करने का त्याग है। सावधान, कुछ समय के लिए काय गुप्ति का अभ्यास करेंगे। आंखें कोमलता से बंद, रीढ़ की हड्डी व गर्दन सीधी रहे, मन शांत। शरीर को स्थिर, शिथिल एवं तनाव मुक्त करें। कहीं कोई हलन चलन नहीं, स्थिरता, शरीर की स्थिरता, मन की स्थिरता। शरीर को पूरा ढीला छोड़ दें, जितना ढीला छोड़ सकते हैं। केवल आते जाते श्वास को देखें, कुछ समय के लिए श्वासमय बन जाए। एक भी श्वास आपके बिना जानकारी न बाहर आए और न भीतर जाए।
दो तीन लंबा गहरा श्वास ले, लंबा गहरा श्वास छोड़ें। प्रयोग संपन्न। ओम अरहम ओम अरहम। एक बार बोलों के नाम बोल देंगे। पच्चीस बोल का पहला बोल। कौन कौन सी? नरक गति, तिर्यंच गति, मनुष्य गति, देव गति। अगली बार आप बोलेंगे चार गतियों में जाने के चार चार कारण क्या है, मैं अगली बार पूछूँगी, ठीक है। दूसरा बोल जाति पांच, कौन कौन सी? ठीक है। और तीसरे बोल की अपन चर्चा करने जा रहे हैं, काया छ। कितना? काया छ। क्या संसार में सिर्फ छह काय के जीव ही हैं? काया सिर्फ छह ही है? कितने हैं?
मैं सब सुना
देखो ऐसा है, ऐसे देखें संसार में दो ही चीजें हैं, जीव और बाकी तो सब विस्तार है, ठीक है। अब उसको विस्तार को यदि हम जाते हैं तो अलग-अलग पुद्गलों से सबका शरीर बना हुआ है।
वो जो शरीर बना हुआ है पुद्गलों से बना हुआ है। पुद्गल क्या होता है? आकांक्षा बोलो, पुद्गल जानते हो क्या होता है? पुद्गल मैटर। दूसरे शब्दों में इतना सा समझो आप, संसार में जो भी चीज हमको दिखाई दे रहा है वो सब क्या है? पुद्गल। गुंजन जी के पीछे क्या निपुण भाई है नाम है आपका, क्या नाम है? पुनीत जी। पुनीत जी, आप हमको देख पा रहे हैं, मैं आप लोगों को देख पा रही हूँ। आप लोग क्या है? सब पुद्गल हैं, जीव हैं या अजीव हैं? पुद्गल सब नॉन लिविंग बीइंग होता है, तो आप लोग जीव हैं या अजीव हैं?
आत्मा
वापस ध्यान दें, दिखाई देने वाला सब पुद्गल, जो भी दिखाई दे रहा है, तो आप हम सब क्या हैं? जीव या अजीव?
अजीब के आत्मा होने की वजह से
दो आवाज आ रही है, जीव और अजीव दोनों आ रही है, हैं?
जो दिख रहा है वो अजीब है।
शरीर अजीव है,
हम्म।
शरीर
आत्मा जीव है।
जीव और अजीव के मिश्रण है, ठीक है। आत्मा, इसको ऐसे बोल सकते हैं, आत्मा की अपेक्षा जीव, शरीर की अपेक्षा,
शरीर की अपेक्षा पुद्गल।
ठीक है, शरीर की अपेक्षा पुद्गल और शरीर की अपेक्षा अजीव और आत्मा की अपेक्षा जीव, ठीक है। यानी निष्कर्ष इतना ही हुआ, जो भी हमको दिख रहा है वो सारा पुद्गल, और पुद्गल नॉन लिविंग बीइंग होता है, वो कभी लिविंग बीइंग नहीं होता, ठीक है। और सबसे मजेदार बात, दुनिया में जितनी भी चीजें हैं स्वतंत्र रूप से कुछ नहीं है, सब की सब वो लिविंग बीइंग का छोड़ा हुआ ही है, लिविंग बीइंग का छोड़ा हुआ ही है। आप बताइए ऐसा कौन सा चीज है जो बिना लिविंग बीइंग का छोड़ा हुआ है? मेरा, मेरी बात समझे आप लोग। जैसे ये टेबल है, ये टेबल किससे बना है?
प्लीज
लकड़ी से। ट्री क्या है?
लेकिन
एक इंद्रिय जीव का शरीर है, ठीक है। कपड़ा है, किससे बना है? कपा, रुई से। रुई क्या है? वनस्पति जीव, वनस्पति काय का है, वनस्पति का एक इंद्रिय का जीव है, ठीक है। मैं ये कह रही हूँ कि कोई भी चीज ऐसा नहीं है जो वनस, जो जीव का छोड़ा हुआ ना हो, ठीक है। तो अब बात अपन कर रहे हैं, तो सारे के सारे एक, एक पुद्गलों का जो, पुद्गलों के समूह से जो बना है उसको हम कहेंगे काय। टोटल काय कितने प्रकार का? छह प्रकार का। ऐसे हम देखें, ऐसे काय की दृष्टि से यदि अपन देखें, वो सबको म्यूट कर लो ना। ऐसे हम देखें, देखिए काया छह काय बोलते हैं अपन।
जीव अलग अलग भेद आ, आगे भी पता चलेगा अपन को। ऐसे जीव के जब भेद करते अपन, सिद्ध संसारी दो भेद हुए, ठीक है। जीव के तीन भेद भी होते हैं, कौन कौन से भेद? हाँ, स्त्री भेद, पुरुष भेद और नपुंसक भेद। चार भेद भी होते हैं, कौन से? ये चार जो गतियां हैं। पांच भेद, एक इंद्री, दो इंद्री, तीन इंद्री, चतुर इंद्री, पंच इंद्री। छह भेद, छह काया, ठीक है। तो अब छह काया है तो ये सिर्फ अपन जैसे जो बोल रहे हैं एक इंद्री, दो इंद्री, तीन इंद्री, चतुर इंद्री, पंच इंद्री, इसको और थोड़ा विस्तार कर दिया। छह काय, छह काय के नाम क्या है? पृथ्वी काय, अप काय, तेजस काय, वायु काय, वनस्पति काय और त्रस काय। तो ये जो पांच काय हैं जिनको हम स्थावर बोलते हैं, ऐसे देखें, देखिए दो भेद हो गए, त्रस और स्थावर। जीव के जहां दो भेदों की बात करते हैं, त्रस और स्थावर। बोलिए प्रतिभा जी, आप त्रस हैं या स्थावर हैं? पक्का? पीछे ऋतुजा जी, क्या त्रस या स्थावर? प्रतिभा जी ने कहा इसलिए हैं? हम्म, बोलो चेतन जी, त्रस या स्थावर? पक्का है ना? ये, या ऐसे ही तुक्का मार रहे हैं? अब ये बताइए त्रस और स्थावर की परिभाषा क्या है? विशाल जी, स्थावर किसको कहते हैं अपन? जो
जो मूविंग
आ, आ, और बोलिए।
एक स्थान पर।
ठीक है, देखो स्थावर, ठीक है, जो स्थिर रहता है। और त्रस की परिभाषा करते हैं कि जो हलन चलन, गमनागमन करता है। गमनागमन क्यों करते हैं? सुख की प्रवृत्ति के लिए और दुखों से निवृत्त होने के लिए। जो गमनागमन की क्रिया करते हैं उनको हम त्रस बोलते हैं। स्थावर हम दूसरे शब्दों में यूं भी बोल सकते हैं, जिनका सुख दुख हम साक्षात नहीं देख सकते, उनको क्या कहेंगे हम? स्थावर, ठीक है। या जो अपने सुख की प्रवृत्ति के लिए और दुख से निवृत्त होने के लिए कोई गमनागमन नहीं करते। अब मेरा एक प्रश्न है आप लोगों से, वायु है, देखिए स्थावर पांच जो स्थावर काय की जीव है, नेहा बोलो, वायु को हम एक स्थावर में ले रहे हैं और स्थावर की हम परिभाषा कर रहे हैं जो गति नहीं करता, तो वायु गति करता है या नहीं करता है? अग्नि, तेजस काय, तेजस काय मूवमेंट करती है नहीं करती है? तो उसको हम स्थावर कैसे बोल रहे हैं?
देखिए, सिर्फ जिनका गति स्वभाव है, सुख की प्रवृत्ति के लिए नहीं करते और दुख की निवृत्ति के लिए नहीं करते, इसलिए इन दो को कई बार गति त्रस, गमनागमन की अपेक्षा से इनको भले हम त्रस बोल दें तो गति त्रस भी कहते हैं। ठीक है, तो जिसका सुख दुख साक्षात नहीं देख सकते हैं, जो चलते फिरते नहीं है, उनको हम क्या कहेंगे? स्थावर जीव। और मूल यदि देखा जाए, स्थावर जैसे शरीर, जो भी शरीर जिसको मिलता है, आठ कर्मों में किस कर्म से व्यक्ति को शरीर मिलता है? नाम कर्म से। भावेश जी, कौन से कर्म से शरीर मिलता है? चलो इतना ध्यान से सुनो कि नहीं भी आता है तो कम से कम जो उत्तर दिए है ना उसके आधार पे तो बोल ही सके। आठ कर्मों में किस कर्म से शरीर मिलता है? चलिए नाम कर्म से। ठीक है, तो स्थावर नाम कर्म का उदय भाव से उनको स्थावर हम कहते हैं। और त्रस किसको वो कहे? त्रस नाम कर्म के उदय से, पहली बात। दूसरी बात, जो गमनागमन करता है, इसमें बहुत सारी उन वो लोग जो जीव करते हैं, सामने आना, मुड़ के जाना, दुख से निवृत्त होने के लिए करना, जो भी ये सारे एक्शन रिएक्शन जो भी होता है, वो सारा की सारा ये त्रस का सिम्टम है, त्रस की परिभाषा है। अब हम एक एक चले, जो पांच स्थावर की बोल रहे हैं, पांचों स्थावर की इंद्रियां कितनी है? सिर्फ एक, और वो भी कौन सी? पांच स्थावर की इंद्रियां ओनली एक इंद्री ही है। ठीक है, और वो कौन सी इंद्री? अच्छा, अब एक बार आप बता दीजिए, जिसके एक इंद्री होगा कौन सी, जिसके दो होगा कौन सी, और जिसके तीन होगा कौन सी, जिसके चार होगा कौन सी, और जिसके पांच होगा कौन कौन सी। एक होगा तो ऐसे नहीं, नहीं, एक इंद्री होगा तो कौन सी इंद्री होंगी? स्पर्श। दो होगा तो रसन इंद्री, तीन होगा तो एक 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 डेवलप होता जाएगा। ठीक है, तीन हुआ तो घ्राण, चार हुआ तो नीचे के तीन तो होंगे ही, और पांच हुआ तो कान भी है। अब मेरा जो प्रश्न था, पृथ्वी काय एक इंद्री, ये पांच है, पृथ्वी का आपका है, तेजस का है, वायु का है, वनस्पति का है। पृथ्वी काय, पृथ्वी ही जिनका शरीर है उनको कहेंगे हम पृथ्वी काय। ये दो प्रकार के हैं, सचित्त भी होते हैं और सारे जीव सचित्त भी होते हैं और लेकिन काय ही कहेंगे अपन। जिस पृथ्वी पर अपन चल रहे हैं वो सचित्त है या अचित्त है? देखिए, सचित्त, चित्त सही, चित्त यानी चेतना, जो चेतना सहित है उसको हम सचित्त, और जो चेतना रहित है उसको कहेंगे हम अचित्त। ठीक है, अब मैं जो बात बता रही हूँ, पृथ्वी काय, पृथ्वी ही जिनका शरीर है उसको कहेंगे हम। अच्छा, कौन कौन से जीव उसमें आएंगे बोलो? पृथ्वी काय में कौन कौन से जीव आएंगे?
मिट्टी, रेत, जो रेत जमीन से।
म्यूट कर दिया था, देखा ही नहीं। इतनी गहरी नींद में जो व्यक्ति सोता है, कितना ही उसको झकझोरो, उठता ही नहीं है। उसकी नींद कौन सी है? निद्रा निद्रा। उसकी कई पानी भी डाल दो, ढोल धमाके भी बजा दो, उठता ही नहीं है। और तीसरा प्रचला, जो बैठे बैठे नींद लेता है, उसको कहेंगे हम प्रचला। तो मेरे ख्याल से सबका ही लगभग होता ही होगा, है ना। उठने के बाद अच्छी तरह से आठ घंटा सो के उठे तो भी बैठे बैठे आराम से व्यक्ति नींद में चला जाता है। और स्पेशली प्रवचन में जो लोग सबसे ज्यादा जिसको आनंद आता है ना प्रवचन में, वो किसमें जाता है?
एक बार किसी गांव में, इंडिया की बात बता रही हूँ, एक प्रेसिडेंट थे और पहले दिन मुझे लगा बड़ा रस ले रहे हैं भाई चलो, और मैंने उनको एक दो प्रश्न पूछ लिया था, वो मस्ती से नींद ले रहे थे। दूसरे दिन प्रवचन में आए नहीं, तीसरे दिन भी नहीं आए। मैंने सोचा पूछ तो लूं, मैंने पूछा उनको, मैं जोक नहीं सुना रही हूँ, हाँ रियल बात बता रही हूँ। उन्होंने कहा समणी जी मैं प्रवचन में नहीं आ सकता हूँ। क्यों भाई? बोले आप नींद लेने नहीं देते हैं। बोले आप कुछ ना कुछ पूछते रहते हैं, जगा देते हैं, और सामायिक में प्रवचन में जब तक नींद नहीं आती मजा नहीं आता है। हम्म। तो बैठे बैठे नींद आना उसको कहेंगे हम प्रचला, और खड़े खड़े चलते चलते नींद आना उसको कहेंगे हम प्रचला। प्रचला आती है चलते चलते नींद किसी को? है? बहुत गहरी नींद आ रही है और आप वॉक कर रहे हैं उस समय तो क्या करते हैं? बहुत गहरी नींद आ रही है, ऐसा कभी नहीं हुआ? अच्छा, तो प्रचला प्रचला तो नहीं है।
नींद में वॉक करते हुए देखा।
अच्छा, उसको हम स्त्यानर्दी बोलेंगे। आगे जो पांचवी नींद है, व्यक्ति नींद में बहुत काम कर लेता है, बहुत कुछ कर लेता है। एक तो देखिए चल रहे हैं और एकदम से नींद आ रही है, और एक व्यक्ति सामने वाले को ये नहीं पता चलेगा कि ये जागा हुआ है या क्या है। एक बार बहुत हम जब छोटे थे, हम कई जने थे लड़कियां, तो मैंने देखा एक किसी की शादी में ही गए हुए थे, वो एक लड़की उठ करके पहले अपने बेड के चारों तरफ चक्कर, तीन चार चक्कर लगाती है, फिर जाके दरवाजा खोल रही है, हम आवाज दिए, मुड़ के देख भी रही है, फिर भी जा जा रही है, लिफ्ट तक चले गई, मतलब, और उसको खुद को पता भी नहीं है। हमारे एक समणी जी ने एक बात कही थी, बोले उन्होंने अपने मम्मी के लिए शायद कहा था, नींद में रात को बिलोना कर लेते हैं, घर की साफ सफाई कर लेते हैं, कपड़े धो लेते हैं और उनको और सो जाते हैं, और सुबह पूछेंगे किसने किया। कौन सी नींद है? स्त्यानर्धी। इसको क्या कहेंगे हम? अब एक मजेदार बात देखिए, मान लीजिए कोई साधु भी है, ठीक है, और जिनको ये स्त्यानर्धी नींद है, उठ करके जा करके किसी का मर्डर करके भी आ जाते हैं और आकर के सो जाएंगे और उनको पता नहीं चलेगा कि उन्होंने ऐसा कुछ किया है। लेकिन जिनकी नींद स्त्यानर्धी की नींद है, उनको साधुपन में उनको नहीं रख सकते। फिर ऐसा यदि कुछ घटना घटी है पहले पुराने जमाने में, तो उनको संघ से अलग कर दिया जाता है। अब मैं यहाँ बात आप लोगों को बता रही थी, जो एकेंद्रीय जीव है वो कौन सी नींद में रहते हैं?
एक इंद्रिय जीव कौन सी नींद में रहते हैं? स्त्यानर्थी स्त्यानर्थी। यदि इतनी गहरी नींद में न हो, उनकी जो वेदना होती है वो सहन ही न कर पाए।
निद्रा में तो वॉक करके आ जाते हैं एकेंद्रिय जीव वॉक थोड़ी ना करते
नहीं नहीं नहीं, मैंने मैंने क्या कहा, एक बात सुनो सुनो, यानी मैं यहाँ कहने का सेंस ये सुन, यहाँ तो स्त्यानर्धी नींद इतना गाढ़ में बस वो सोया ही रहता है, सोया ही रहता है, ठीक है। अब जैसे कुंभकर्ण कितना सोता था, कितना सोता था, और फिर
तो मैंने
सभी यही बात बोल रहे हैं, छह महीना सोता था और छह महीना जागता था, सभी यही बात बोल रहे हैं।
ऐसा सुना है।
एक दिन में वो खा के फिर सो जाता।
हाँ, छह महीना सोता था, एक दिन जागता था, खूब खाता था, फिर छह महीना सोता था। तो बारह में तीन सौ पैंसठ दिन में वो एक ही दिन जागता था, बाकी तीन सौ चौसठ दिन वो सोता था। स्त्यानर्थी कुछ भी करे उनको कुछ नहीं पता चलता था। खैर जो इतिहास बताता है कि उनको वैसा वरदान मिला हुआ था, बहुत साधना की उन्होंने, बहुत साधना की, और इंद्र प्रसन्न होकर के कहा भाई मांगो कुछ वरदान मांगो। मांगना था उनको इंद्रासनम देही, इंद्र का आसन मुझे मिले, और मांग क्या लिया? निंद्रासनम देही। सिर्फ आई और एन का अंतर आया, कहाँ इंद्र का आसन और कहाँ नींद का आसन। इसलिए उच्चारण स्पष्ट होना चाहिए, शुद्ध होना चाहिए, कहीं हमारा इंद्रासन निंद्रासन ना बन जाए। तो वो स्त्यानर्थी नींद। हाँ, तो जो अपने स्मिता जी जो बात बोल रहे हैं,
ध्यान आप जो ध्यान कर नींद
देखिए एक बात यहाँ जो मैं बात बता रही हूँ, गहरी, इतनी गहरी होती है, यहाँ मैं गहरी की बात बता रही हूँ कि उठ करके इतना कुछ भी कर लेता और उसको ये नहीं पता चलेगा कि मैंने कुछ किया है। वो वो सोता ही रहता था, तो इतनी गहरी, इतनी गहरी, इतनी गहरी कि उसको उसको कुछ भी कर लो, मजा ले कोई जगा दे उसको।
तो निद्रा निद्रा तो
नहीं नहीं, वो वो उसका परसेंटेज देखो, निद्रा निद्रा में गाढ़ नींद है एक तो कि इतने हल्के कि किसी आ, किसी के आहट से भी उठ जाता है इंसान। एक इतना गाढ़ कि झकझोरो तो भी उठता नहीं, लेकिन आखिर तो उठ जाता है। स्त्यानर्दी तो वो स्त्यानर्दी और कुंभकर्ण की नींद ही बोलेंगे अपन। इतनी गहरी कि उसके ढोल धमाके ये बजा दो वो बजा दो, उसको उठा करके कहीं दूसरी जगह ले जाओ, उठता ही नहीं है। तो स्त्यानर्दी नींद ये एकेंद्रिय जीवों के स्त्यान अर्धि नींद, इतनी उनके शरीर में जो वेदना होती है, कष्ट होता है, उसको वो सहन ही ना कर पाए। निगोदी के जीवों की भी नींद सारे स्त्यानर्धि की नींद होती है। तो दस संज्ञाओं की भी मैं जब बात बता रही थी, आहार, आहार की निरंतर लालसा, निद्रा, नींद में सोए रहते, नींद सभी सभी जीव में होता है, आहार, निद्रा, भय, निरंतर हर जीव भयभीत रहता है।
निद्रा
क्या चीज का सबसे बड़ा भय होता है? आप लोगों को भय है या नहीं है? सबको भय है। क्या चीज का भय?
अज्ञान का।
आप कहने से दोनों
कर्मों का भय तो होना ही चाहिए। निरंतर भय संज्ञा ऐसी है ना, व्यक्ति को निरंतर सताता रहता है, निरंतर। भले हम अपना एनालिसिस कर पाए या ना कर पाए, निरंतर कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ व्यक्ति के वो भय संज्ञा निरंतर चालू रहता है और सब जीवों के रहता है। ठीक है, आगम में जो बात आती है, सात प्रकार के भय की बात आती है। उसमें वेदना भय है, वेदना का भय है, मृत्यु का भय है, ये सारे भय भय के हैं। और आहार, निद्रा, भय, मैथुन, मैथुन की लालसा भी एकेंद्रीय जीवों के भी, यानी टोटल एकेंद्रीय से लेकर के पंचेंद्रिय तक सब में ये संज्ञा होती है। अगला जो चार है, देखो आप लोग को सबको पता है, क्रोध, मान, माया, लोभ। क्रोध इनको कितना आता है एक इंद्रिय जीवों को? कौन सा क्रोध है? देखो कैटेगरी में जाए तो चार क्रोध की चार कैटेगरी है, उनके चार नाम है। कौन कौन से नाम है?
अनंतानुबंधी अप्रत्याख्यान
प्रत्याख्यान स्वनिर्णय।
चार प्रकार के क्रोध हैं ये। इसको आप इजी तरीके से समझना चाहो तो इतना सा ऐसे समझ सकते हैं। देखिए, प्रतिक्रमण करते हैं, एक पाक्षिक प्रतिक्रमण करते हैं, सबको पता है, पक्ष में एक बार। एक चातुर्मासिक प्रतिक्रमण करते हैं, एक सांवत्सरिक प्रतिक्रमण करते हैं, ठीक है, ये तीन प्रतिक्रमण करते हैं। अब ये तीन जो प्रतिक्रमण करते हैं, बस इसी को आप इन कसाय से संबंधित कर सकते हैं। चार प्रकार की जो कैटेगरी कसाय की कर रहे हैं। किसी चीज को लेकर के हमारे मन में बहुत भयंकर गुस्सा है, किसी के साथ भयंकर मन मुटाव हो गया, ठीक है, और हमने <clears throat> एक साल तक उससे खमत खामड़ा नहीं कर रहे हैं। कितना? पूरा एक साल तक मन में गांठ मार ली है। तो कौन सी कस, कौन सा क्रोध हो गया ये?
अनंतानुबंधी
वन ईयर क्रॉस कर गया, उसको कहेंगे हम अनंतानुबंधी। और यदि हमने एक साल के भीतर भीतर हमने खमत खामना कर ली, ठीक है, प्रतिक्रमण कर लिया, प्रायश्चित कर लिया, खमत खामना कर लिए, तो वो अनंतानुबंधी के कैटेगरी में नहीं आएगा। अब यहाँ कैसा होता है, देखिए इतना सा ध्यान दे सकते हैं आप। राम ने श्याम को मारा। किसने मारा? राम ने श्याम को मारा। राम मार करके भूल गया। श्याम जब जब भी राम को देख रहा है, क्या बोल रहा है? इसने मुझे मारा, इसने मुझे मारा। जब जब भी देख रहा है, अब वो कौन सी कैटेगरी में चला गया? अनंतानुबंधी। जब जब भी देख रहा है लाइफ में, उसकी कैटेगरी हो गई अनंतानुबंधी। मेरा एक प्रश्न है यहाँ, क्या अनंतानुबंधी कसाय वाला धार्मिक हो सकता है? हाँ या ना? वो अनंतानुबंधी कसाय का गुणस्थान है पहला। अनंतानुबंधी कसाय वाला, कसाय का मतलब समझ गए सब? क्रोध, मान, माया, लोभ, इन चार चीजों को हम क्या बोलते हैं? कसाय। ठीक है, और कसाय की चार कैटेगरी, अनंतानुबंधी, अप्रत्याख्यान, प्रत्याख्यान, संज्वलन। पहली कैटेगरी है अनंतानुबंधी। और सारे जीव एकेंद्रीय से लेकर के पंचेंद्रिय तक, एकेंद्रिय से लेकर के असंगी पंचेंद्रिय तक तो पहला ही गुणस्थान में है। गुणस्थान कौन सा? पहला। अब पहला गुणस्थान कसाय कौन सा हुआ? पहले गुणस्थान का कसाय नियमा। देखो पहले भी एक बात बताई थी आप लोगों को, एक भजना और एक नियमा। भजना यानी हो भी सकता है और, और नियमा यानी होता ही है। ठीक है, तो एकेंद्रीय से लेकर के असंगी तिर्यंच पंचेंद्रिय तक, एकेंद्रीय, द्विंद्रिय, तीन्द्रिय, चतुरेंद्रिय, ये तो सारे के सारे मिथ्यात्व हैं। मिथ्यात्व यानी धर्म का जहां नामो निशान है ही नहीं। ठीक है, और तिर्यंच पंचेंद्रिय में भी जिनका मन नहीं है, असंगी तिर्यंच पंचेंद्रिय तक सारे की सारे का कसाय की कैटेगरी कौन सी भी? अनंतानुबंधी। क्या बोलेंगे? अनंतानुबंधी। ठीक है, हाँ बोलिए।
राम ने श्याम को मारा और राम ने तो श्याम का अनंतानुबंधी बनना या राम का, पर उसने वो मारा था तो उसने प्रायश्चित नहीं किया।
हाँ, राम तो भूल गया। अरे उसने, उसने तो क्रिया कर ली। मारा यानी, मारा यानी वध नहीं किया है, वध नहीं किया। ठीक है, मारा
नहीं, प्रायश्चित नहीं, थप्पड़ मारा कुछ भी नहीं।
कुछ भी किया, वो तो मार दिया, खत्म, बात खत्म।
नहीं है कि मन में किया चल।
वो उसको लेके
मारा है बल्कि शाम को हुआ जो मारा
जो भी जो भी क्रिया कर रहा है वो जस्ट क्रिया किया उसने, एक्शन किया। जिस समय एक्शन किया उस समय उसके जो भी बंधन हुआ, और एक्शन का बंधन नहीं होता है, वो तो बहुत मिनिमम नहीं के बराबर।
उसके बाद जो विचार होते हैं।
उसके पहले जो संकल्प चलते हैं, जो एक मन में एक प्रोसेस चलता है, मुझे कैसे मारना है, कहाँ मारना है, किस रूप में मारना है और कितने जोर से मारना है, धीरे से मारना है, ठीक है, इंसल्ट के साथ मारना है, सबके बीच में मारना है, ये जो दिमाग में चल रहा है, बंधन किसका है?
भावों का।
ये संकल्प का, ये प्रोसेस
मतलब कभी कभी एकदम एब्रप्ट आप किसी को मार देते हैं।
ऑन द स्पॉट यदि मार दिया, ठीक है, वो ऑन द स्पॉट जो मारा,
<laughs>
नहीं नहीं नहीं, ऑन द स्पॉट भी आपके भीतर
पहले से तो
उसमें अगेन समय भी लगा है।
संकल्प, इसमें ऐसा है, मेरी बात सुनिए, उसमें भी संकल्प तो जगा, ऑन द स्पॉट भी मारा है, भयंकर गुस्सा आया और कंट्रोल नहीं कर पाए और सीधा ही,
मतलब शॉर्ट टेम्पर्ड लोग बेटर है लॉन्ग टेम्पर्ड।
हाँ, और शॉर्ट टेम्पर वाले फिर जल्दी शांत भी हो जाएंगे, जल्दी सॉरी भी कर देंगे। जो इतना लंबा प्रोसेस के साथ किया है वो तो उसके संकल्प विकल्प भगवान जाने कितना चला है, लक्ष्य पूर्वक मारा है तो वो जल्दी से सॉरी भी नहीं करेगा। कितना प्लानिंग करने में कितना टाइम उसने वेस्ट किया है, है ना। अच्छा, कोई भी क्रिया हमारे बंधन का कारण न बने, ये तो ध्यान रखना ही चाहिए, कभी हमेशा ध्यान रखना चाहिए। सामने वाले ने मारा, कुछ भी कहा किया, जो भी किया, उसके लिए मैं, मैं क्यों अपना भाव बढ़ाऊं, मैं क्यों अपने कर्मों से अपने आप को भारी बनाऊं। हालांकि है कठिन, लेकिन कब तक? आप थोड़ी देर, दो घंटा भी आप उस चीज को जैसे तैसे उसको एक्सेप्ट कर लो, उसके बाद मुझे ऐसा लगता है कि उसका परसेंटेज धीरे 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 कम होता जाएगा। यदि आपका अपना, यदि मान लो पार्टनर ही है और कोई ऐसी बात बोल दी है कि आपको एकदम उस, उसमें सत्यता नहीं है या उसमें भयंकर आपको गुस्सा आ रहा है, एक बार यदि कंट्रोल कर लिए और इतना सा सोचते रहो, एक बार देखो घुटन होगा, सफोकेशन होगा, सब चीज होगा, और बार बार मन में क्या आता रहेगा, क्या आता रहेगा, वापस बोलो, क्या विकल्प आएगा?
अच्छा।
उतना सा सोच लो, क्या फर्क पड़ जाएगा। यदि बोलूंगी क्या फर्क पड़ जाएगा, नहीं बोलती हूँ सह लेती हूँ तो क्या फर्क पड़ जाएगा। अपने से खुद से बात करते रहो, करते रहो, करते रहो, थोड़ी देर बाद उसका परसेंटेज धीरे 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 कम होता चला जाएगा।
और वही मुझे मारना है, मुझे मारना है, मुझे वापस कहना है। मान लीजिए ऑफिस चले गए, हस्बैंड ऑफिस चला गया और आपकी बारह घंटा दिमाग में क्या आ रहा है, आने के बाद बस मुझे ये बात और किस, अब देखिए क्या सोचते हैं, उसको किस तरीके से कहना है, उसके साथ क्या क्या ऐड करके कहना है, ठीक है।
तो ये उसी समय कह के फ्री हो जाना चाहिए।
दिमाग में
इतना अगर सोच के बोलना हो तब तो जो बात वहीं पे क्लियर करके फ्री हो जाना चाहिए।
नहीं चाहिए का सिद्धांत अलग है देखो, और सामने वाले के पास टाइम नहीं है, वो बात कह दी और वो तो चलता गया। वो जाते जाते गेट से बाहर निकलते निकलते कोई बात बोलती है। अब दूसरी बात, एक बात और मजेदार बात है, आप बार बार सोच रहे हैं, बार बार सोच रहे हैं मुझे कहना है, और हंड्रेड परसेंट निश्चित है कि उसका रिएक्शन वापस दस बात आपको सुनना, फिर भी आप उस एक बात को पचा नहीं पाते हो, वो दस बात फिर सुन लेंगे, लेकिन लेकिन उस बात को ये दोनों तरफ से, मैं एक तरफ का बात नहीं बोल रही हूँ, और फिर भी शायद भाई लोग तो फिर भी ज्यादा सहन कर लेते हैं, बहनें इतना सहन नहीं कर पाते, राइट? हाँ या ना? सहन शक्ति बहनों की ज्यादा होती है, भाइयों की होती है? बोलो तो सही, भाई लोग तो सब मौन बैठे हैं। भाई लोग सोच रहे हैं बहनें अपने आप ही बोल जाएंगे, हम क्यों बोले हैं। बहनों, बहनें क्या बोल रहे हैं?
बहनों की ज्यादा होती है।
ज्यादा
सहन शक्ति होती है ज्यादा है?
सुनने में कम होती है।
बहने में ज्यादा होती है।
नहीं नहीं नहीं, एक बात सुनो, हाँ नहीं नहीं, ये फैक्ट है।
सुनाने में ज्यादा होती लेते हैं लेकिन सुना भी
शक्ति ज्यादा होती है, सहन शक्ति।
अच्छा, वो गुंजन जी ने दो को अलग अलग सेपरेट कर दिया, सहन और शक्ति। वो सहन भाई लोग ज्यादा करते हैं और शक्ति ज्यादा बहनों में होती है। देखिए यहाँ पर आप इतना सा ध्यान दीजिएगा, दो भाई वर्षों बरस बिजनेस पार्टनर रह सकते हैं, दो दिरानी जिठानी के साथ में रह सकते हैं, बहुत मुश्किल है।
लेकिन दो बहनें तो रह सकती हैं।
नहीं बहनें भी, नो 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 नो, एक बात नहीं नेहा मेरी बात सुनो, यदि एक ही घर पे यदि गए हैं, देखो शादी से पहले तो ठीक है कोई बात नहीं, अपने अपने घर पे हैं, और वहां भी यदि दिमाग में कंपटीशन वाली बात आ जाती है ना, फिर तो वो राम भरोसी है।
बहनें कहती देरानी जेठानी बन जाए।
तो तो बहनें भी रहना, हम खुद देखे हैं ऐसे ऐसे जो सगी बहनें और दो सगी भाइयों के साथ शादी, बिल्कुल पड़ोस में घर, बोलचाल भी बंद।
आपस में जाना करना तो सब बंद ही, बोलचाल भी बंद, सगी बहन है। तो इसीलिए मैं बात ये बता रही हूँ, देखो भाई लोग तो फिर भी वर्षों बरस साथ रह सकते हैं, लेकिन बहनें यदि साथ रह गए तो दुनिया का आठवां आश्चर्य मान सकते हैं। वो छोटी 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 बात में देरानी जेठानी, पहले का जमाना देखो एक अलग था, देरानी जेठानी एक समूह परिवार में रहते थे। आज कोई रहते हैं तो अपने आप में मैं सोचती हूँ बहुत बड़ी बात है आज के जमाने में। और बिना कर्म बंद कर्म का बिना बंधन करते हुए रहते हैं तो रहना बड़ी बात नहीं। कैसे रहना? प्रेम के साथ रहना। आज खुद आप सोचो, मान लो दो पति पत्नी भी हैं, कितने कितने दिन छोटी बात को लेकर के कितने कितने दिन नहीं बोलते हैं। भगवान जाने आठ दिन, दस दिन, बीस दिन, महीना भर होता ही नहीं होता है। हम जब घरों में कई बार रहने का काम पड़ता है, बाहर जाते हैं, देखती हूँ मैं किसी कारण से वो बीवी आठ दिन मौ नहीं बोल रही है, वो जब उसका मूड ठीक हुआ, हस्बैंड बोलना बंद, आठ दिन वो नहीं बोल रहा है। बात छोटी सी होती है। एक एक तो ऐसी स्थिति थी, उस भाई ने क्या कहा, समझ लीजिए इस घर में कोई भी चीज है खाने की, वो देती ही नहीं है। मैंने कहा भूल जाती होगी, जवाब क्या दिया, समझ लीजिए बाकी सबको तो देती है, अपने बेटों को देने में तो नहीं भूलती है, औरों को देने में नहीं भूलती है, मुझे क्यों भूलती है। अब बस इतनी सी बाल को लेकर के अब वो आठ आठ दिन नहीं बोलते। मैंने कहा ये धीरे धीरे डेवलप हुआ या शादी के समय से? बोले जब से शादी हो के आई तब से यही हाल है। हम्म। अच्छा, अब अब गुस्से का कारण क्या बनता है भाई? आप सामने वाले से या कौन से, मान लो अपनी बहन से प्रेम से बात कर रहे हैं, तो हस्बैंड को क्या लगेगा, उसके साथ तो इतने हंस हंस के बात कर रही हो, मेरे साथ हो क्या जाता है, ठीक है। या हस्बैंड किसी के साथ हंस के बात कर रहा है तो वाइफ को वो अजीब हो जाएगा। गाड़ी में बैठ रहे थे, अब वो जो बहन थी साथ में वो बोली मैं नहीं जाऊंगी, या कुछ बहुत लंबे समय तक नहीं बोली। कारण क्या बना, अब पड़ोसी को देख करके सामने वाले ने मुस्कुराया तो उसने भी मुस्कुरा लिया, बस। अब इतना सा कारण कितने दिन तक उनका मनमुटाव रहा। छोटी छोटी बात होती है। मुझे ऐसा लगता है कि देरानी जेठानी सास बहू की तो बहुत सेकेंडरी बात है, आपस में जो बिल्कुल नथिंग चीजों को लेकर के कितना हो जाते हैं। तो अपन बात कर रहे हैं कैटेगरी की, क्रोध कसाय की कैटेगरी। तो एक साल से ऊपर चला गया। हाँ, स्मिता जी ने कहा कि जो मारा उसके क्या बंधन हुआ या नहीं हुआ, अनंतानुबंधी तो नहीं हुआ, और जस्ट ऐसे ही ऑन द स्पॉट बिना सोचे विचारे मार लिया है, भयंकर प्लानिंग पूर्वक और जोर से मारा है, ठीक है, एक क्षण दो क्षण की बात नहीं, वो भी अनंतानुबंधी हो सकता है।
हो सकता है वो भी। परसेंटेज कितना था? उसमें भावों का परसेंटेज कैसा था? एकदम तीव्रता के साथ, क्रूरता के साथ कोई मार रहा है। तो ये हुआ हमारा पहला लेवल, अनंतानुबंधी गुणस्थान उसका पहला। दूसरा
प्रत्याख्यान।
अप्रत्याख्यान। दूसरा है हमारा अप्रत्याख्यान। अप्रत्याख्यान कितने महीने ऐसे ऊपर जाने से अप्रत्याख्यान की कैटेगरी आ जाएगी? देखो, एक अपने संवत्सरी के प्रतिक्रमण की बात की, दूसरा प्रतिक्रमण चातुर्मासी। चार महीने तक मन में कोई बात की हमने गांठ मार ली, ठीक है। अच्छा, पहले पहला अनंतानुबंधी यदि रहता है तो व्यक्ति क्या अचीवमेंट नहीं कर सकता है धार्मिक दृष्टि से?
फिर तो वो करेगा ना
संकेत को
सम्यक, वो धार्मिक हो ही नहीं सकता है, ठीक है, वो सम्यक्त्व या धार्मिक हो ही नहीं सकता। दिखावे के लिए ठीक है। आज एक एक घटना भी आती है, अभिजीत कुमार, मैं सोचती हूँ इसको अपन इतना ही रहने देते हैं। एक बुक आज से शुरू करते हैं अपन, अठारह पाप। आप बोलेंगे समझ जी कितने पुस्तक बना, उस दिन तीन वो पढ़े थे क्या, उसको शुरू भी नहीं किए थे ना? हम्म, शुरू किया नहीं था। तीन बातें क्या है,
कर ही नहीं
हाँ करी नहीं थी। तो अब क्योंकि वो नीति Pragyaa Ji वहाँ यूथ में भी इसको शुरू कर रहे हैं, तो मैंने सोचा आप लोगों को अपने बच्चों के साथ डिस्कशन करने में अच्छा रहेगा, क्यों ना इसी को अपन कर लें। अच्छा, वो चार को कंप्लीट करो, ठीक है, तो उसी में अपना चलो समय पूरा हो जाएगा।
प्रत्याख्यान हो
ओके, अनंतानुबंधी जो संवत्सरी का प्रतिक्रमण करते हैं और मन में किसी के प्रति भी अपन का गांठ नहीं है, तो हम अनंतानुबंधी में नहीं जाएंगे। और दूसरा है, हाँ, सम्यक तो नहीं आता। अनंतानुबंधी कसाय है तो क्या नहीं आएगा? सम्यक तो नहीं आएगा, यानी एक प्रकार से ये सोचो आप धार्मिक नहीं कहलाएंगे। हाँ, दूसरा है अप्रत्याख्यान।
प्रत्याख्यान।
अप्रत्याख्यान, और ये होता है चार महीना, इसका जो ड्यूरेशन है फोर मंथ, चार महीने का। चार महीने से ऊपर चला गया तो हमको किस में आ गए? अप्रत्याख्यान के भीतर। उसके भीतर भीतर यदि अपन ने खमत खामना कर ली, मन से बात निकाल दिए, तो हम उसमें नहीं जा रहे। और अप्रत्याख्यान कसाय व्यक्ति को क्या होने नहीं देता है? एक है सम्यक, दूसरा है श्रावकत्व।
ठीक है, वो व्यक्ति श्रावकत्व नहीं होने देगा। अब प्रत्याख्यान कसाय है तो हम श्रावक नहीं बन पाएंगे। दृष्टिकोण हमारा क्लियर है, विजन क्लियर है, लेकिन हम श्रावक की कैटेगरी में नहीं आएंगे। और तीसरा जो है अपना प्रत्याख्यान, प्रत्याख्यान कसाय, ठीक है, अनंतानुबंधी, अप्रत्याख्यान और प्रत्याख्यान। प्रत्याख्यान कसाय क्या अचीवमेंट करने, पंद्रह दिन के भीतर भीतर हमने खमत खाना कर ली तो ठीक है, नहीं तो फिर प्रत्याख्यान के अंतर्गत आ जाता है। और क्या प्राप्त होने नहीं देता है? साधुपन। साधुपन। अब जैसे आप लोग श्रावक हैं, साधु बनने का विकल्प भी नहीं आ रहा है, कौन सा कसाय का उदय भाव? प्रत्याख्यान। प्रत्याख्यान कसाय का उदय भाव व्यक्ति के भीतर भावना ही नहीं आने देगा कि मुझे साधु भी बनना चाहिए। अब मान लीजिए आपके बार बार मन में आ रहा है कि मुझे साधु बनना चाहिए, साधु जीवन की अनुमोदना भी कर रहे हैं, मन में भावना भी आ रही है, कौन आपको, आपका ब्रेकर कौन है? आपके कसाय। ठीक है, ये मोहनी कर्म का परिवार है। कसाय क्या है? मोहनी कर्म का परिवार है। और ये प्रत्याख्यान कसाय जब तक रहेगा व्यक्ति को साधुपन आने नहीं देगा। और चौथा कसाय है संज्वलन, पंद्रह दिन के भीतर भीतर यदि है उसके मतलब एक बोलते हैं ना भाई, गुस्सा भी जल्दी करता है और शांत भी जल्दी हो जाता है। और ये संज्वलन कसाय व्यक्ति का कहाँ, कौन से गुण स्थान तक? कसाय सारे दसवें गुण स्थान तक ही रहते हैं। ठीक है, संज्वलन कसाय यथाख्यात चारित्र आने नहीं देता है। यथाख्यात चारित्र, चारित्र तो आ गया लेकिन यथाख्यात चारित्र आने नहीं देता। अच्छा, अब एक खमत खामना की बात को लेकर के एक बात बताऊं। हम लोग, हमारा जैसे जो साधु का नियम है, किसी से मन मोटा हो गया, किसी कारण से हो गया, जब तक हम खमत खामड़ा नहीं करेंगे तब तक मुंह में पानी नहीं लेना है। यानी खमत खामड़ा मस्ट है। भूल किसी की भी हुई है, ये नहीं देखना है कि भूल किसकी हुई है। मन मोटा हुआ, खमत खामना किए बिना मुंह में पानी भी नहीं लेना है। हाँ, आप कुछ बोल रहे थे।
हाँ, मैं ये बोली थी जैसे अपने कहा साधु तो आने ही नहीं देता, पर जैसे यथाचारित तो दस मतलब
हाँ, आप बोलो बोलो।
क्या क्या चाहिए?
हाँ तो उससे पहले मतलब वो साधु बन सक साधु तो बन ही सकता है पर उसके कषाय नहीं जाएँगे।
साधु बन सकता है, ठीक है। और साधु भी दो प्रकार के हैं, छद्मस्थ और वीतराग, ठीक है। ग्यारहवें से तेरहवें गुणस्थान तक, चौदहवां गुणस्थान तो चलो वो अयोगी केवली गुणस्थान हो जाता है, तो ये वीतराग चारित्र है, इसको यथाख्यात चारित्र कहेंगे, ठीक है। तो ये संज्वलन कैसा रहेगा तब तक हमको ये ग्यारहवां गुणस्थान, ग्यारह से जो तेरह की बात कर रहे हैं, ये आएगा नहीं। तो ये जैसे ही खत्म हुआ व्यक्ति ग्यारहवें गुणस्थान में चला जाएगा। एकदम भीतर से जैसे एकदम शांत हो गए, बस सारा खेल, टोटल खेल यदि देखें, टोटल खेल किसका है? कसाय का। टोटल खेल कसाय का। धर्म में आगे कोई बढ़ रहा है या गुणस्थानों में आगे कोई बढ़ रहा है, उसका सिम्टम क्या है? कसाय का परसेंटेज कितना कम हो रहा है। आज कोई व्यक्ति, आप उसको बोलेंगे ये अच्छा साधक है, साधक की कसौटी क्या है? कसाय। सारा खेल टोटल कसाय। बाहरी क्रिया में कभी मत जाओ। एक कोई हो सकता है कि 24 घंटे में 22-22 समय करता है श्रावक, 20 समय करता है, ठीक है। और गुस्सा में कसाय में यदि गुण अनंतानुबंधी है, क्या उसको धार्मिक कहोगे? बाहरी मापदंड से क्या है? भाई बीस समय करता है डेली का, इतना त्याग करता है। वाह,
तो किसी और को तो कोई मापदंड कर ही नहीं सकता, सब स्वयं ही कर सकता है, क्योंकि सबको अपना पता है कि भाई।
मापदंड है। हाँ, हम दूसरों का मापदंड पहली बात तो कर ही नहीं सकते, पहली बात। दूसरी बात, थोड़े से तो सिम्टम होते हैं कि उसके राग द्वेष कितने हैं, छोटी छोटी बात में वो किसी को सहन कर पा रहा है, नहीं कर पा रहा है, या कोई बात उसको कह रहे हैं तो उसको सहन कर पा रहा है, नहीं कर पा रहा है, किसी बात की पकड़ कितनी है, लेट गो कर रहा है या बस पकड़ लिया तो बात बात में उसको सुना रहा है। थोड़े तो व्यवहार में यदि साथ में जीते हैं, देखो किसी को भी आप हमारे पास आते हैं, मैं आ, हम आप लोगों को देखते हैं, मिलते हैं ना, मैं आप लोगों के लिए कुछ कह पाऊँगी और ना आप लोग हमारे लिए कुछ कह सकते हैं। तीन सौ पैंसठ दिन जब तक हम किसी के साथ नहीं रहते, किसी के लिए भी इंटरप्रिटेशन करना क्या वो सही कर पाएगा? कभी नहीं। क्योंकि हम तो सिर्फ जो भी देख रहे हैं, थोड़ा सा जो मीठा बोल रहा है, बाहरी रंग, रंग रूप को देख रहे हैं, बाहरी बिहेवियर को देख रहे हैं, राइट।
पहले होता था कि बस ठीक है, देखने में अच्छा है, बातचीत में ठीक है, उत्तर प्रश्न उत्तर पूछ लेते हैं, हाँ अभी शादी पक्की। आजकल क्या करते हैं, महीना महीना उनके साथ टाइम स्पेंड करते हैं। उसके बाद भी तीन तीन चार चार महीना साल भर भी अच्छी तरह से एक दूसरे को समझ करके किए हैं और शाम तक तलाक। क्योंकि वो जो नेचर उनको वो तीन सौ पैंसठ दिन वो पता नहीं चला था, बार बार से देखे थे। खैर अपन बात कसाय की कर रहे हैं तो चार का नाम बता देंगे आप लोग। अनंतानुबंधी, अप्रत्याख्यान, प्रत्याख्यान, संज्वलन। अनंतानुबंधी किस कसाय का है? नहीं, अनंत, सॉरी, अनंतानुबंधी क्या आने नहीं देता है? सम्यक तो आने नहीं देता है। अप्रत्याख्यान कसाय श्रावकत्व आने नहीं देता है। प्रत्याख्यान कसाय साधुत्व आने नहीं देता है। और संज्वलन कसाय हाँ वीतराग चारित्र यथाख्यात चारित्र आने नहीं देता है। और इनका ड्यूरेशन कितना कितना है? अनंतानुबंधी का एक साल से ऊपर, अप्रत्याख्यान का चार महीने से ऊपर, प्रत्याख्यान का पंद्रह दिन से ऊपर, यथाख्यात चारित्र पंद्रह दिन के भीतर वाला जो है, ठीक है। तो ये अपन दस संज्ञाओं के संदर्भ में ये बात अपन किए हैं। तो आज हमने छह काय की चर्चा की। छह काय में सिर्फ पहला काय और वो भी पृथ्वी काय, स्थावर, त्रस और स्थावर, और सिर्फ हमने आज थोड़ी सी किसकी चर्चा की है? पृथ्वी काय की। और आगे हम आगे की चर्चा करेंगे इन्हीं भावना। और आयुष्य कितना है पृथ्वी काय का? हाँ, मैक्सिमम बाईस हजार वर्ष। चलो आप लोगों को तो पूरा की पूरा याद हो गया, ठीक है। ओम अरम। किसी की कोई जिज्ञासा है? और बुक, हाँ बोलिए, आपका पहला अपना नाम बता दीजिए, आगे आइए।
मेरा शुभ नाम सिद्धार्थ है।
हम्म, इधर इधर आके बताइए।
मैं मेरे पास कुछ प्रश्न है जो आप आज आपने बोला।
हम्म हम्म, सबको परिचय दे दीजिए अपना।
अ, मेरा नाम सिद्धार्थ है, मेरी आयु 21 वर्ष है और मैं अ, श्रीमती मुक्ता अ, जैन के साथ आया हूँ। मैं जी
मेरी दीदी का लगता है।
अच्छा। हम्म
मैं कुछ कुछ समय पहले ही अ, फ्रांस आया हूँ, तो अभी एग्जाम्स के बीच में जो छुट्टी है वहाँ उस उसमें मैं आया हूँ।
बोल। हम्म हम्म
तो मेरा पहला प्रश्न ये था कि आपने बताया कि किसी को बात बात में टोकने पे भी अ, बंधन होता है तो वो कितना बंधन होता है और वो क्या होता है?
अब देखिए, सही है,
आदत सी हो गई है अभी, जैसे कोई कुछ बोल रहा है तो भले ही उसकी बात बीच में काट करके टोक देना या सुना देना, तो उसमें
अब इसमें ऐसा है, बंधन की मात्रा कितनी, इसका सिंपल सा यदि हम वो लें, हमारे भीतर राग द्वेष कितना है, हम किसी चीज को भी बोल रहे हैं, बोलना टोकना बंधन नहीं है। हमारे भीतर हम किस इमोशंस के साथ बोल रहे हैं, किस इंटेंशन के साथ बोल रहे हैं, तो क्वांटिटी, बंधन की क्वांटिटी है वो इंटेंशन के ऊपर डिपेंड करता है।
ठीक।
हमारे भीतर राग का भाव है, द्वेष का भाव है, गिराने का भाव है, अपने आप को शो ऑफ करने का भाव है, हमारा इंटेंशन क्या है, इंटेंशन के ऊपर डिपेंड करेगा। और सबसे पहले हम जब जब भी बंधन से बचना चाहते हैं तो अपने हर चीज में उठने से लेके सोने तक अपने इंटेंशन को एनालिसिस कर सकें, उस चीज को हमको डेवलप करना चाहिए।
ठीक।
मैं अपने अभी मेरा इंटेंशन क्या है, और इंटेंशन राग भाव कितना है और द्वेष भाव, राग का मतलब
पता कैसे चलेगा कि राग भाव कितना है और द्वेष भाव कितना है? क्योंकि ये बाहर वालों के साथ तो होता नहीं है, परिवार वालों को ही टोका जाता है और परिवार वालों के लिए तो वो भाव आता ही नहीं है, तो पता कैसे चलेगा कितना क्या?
ओके। दूसरी बात, यदि हमने सिर्फ आदत बना ली, आदत बना ली, व्यक्ति दो चीज है, यदि हम रियल में अपने आप को धार्मिक मान रहे हैं, धार्मिकता का एक सबसे बड़ा लक्षण है जो आत्मा में रहेगा, ठीक है, आत्मा में रहेगा तो व्यक्ति या तो आत्मा में रहेगा या बाहर रहेगा। हम बाहर बार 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 किसी को टोक रहे हैं, ऐसा करो, ऐसा मत करो, ऐसा करो, ऐसा मत करो, इसका मतलब हम 24 घंटा सिर्फ बाहर है। दूसरी बात, हम कोई केवल ही नहीं है कि हम अपने आप को हर चीज में सही माने और दूसरों को टोकते रहे, ऐसा क्यों किया, वैसा क्यों किया, ऐसा करो। तीसरी बात, सबकी अपनी स्वतंत्रता है, हम उसकी स्वतंत्रता को क्यों छीनना चाहते हैं। सबकी अपनी क्वालिटी है, किसी को कुछ पसंद है, किसी को कुछ पसंद है। आज प्रवचन करते हैं, बहुत लोग सोचते होंगे सामने जी कभी भी एक भी सॉन्ग नहीं गाते हैं, गीत नहीं गाते। यदि गीत गाना शुरू कर दें तो लोग कुछ बोलेंगे, सामने जी हमको गीत में इंटरेस्ट नहीं है। अब मैं ये कहना चाहती हूँ, किसी को कुछ पसंद है, किसी को कुछ पसंद है। अब खाने में भी पेट भरना है, लेकिन कोई राइस खाता है, कोई चपाती खाता है, कोई रोटी खाता है, अलग अलग है। तो हमारे विचारों को किसी पर भी थोपना नहीं चाहिए कि इसको ऐसा करो और ऐसा मत करो। दूसरी बात, कोई बात कह भी रहे हैं तो एक सुझाव की भाषा में, यदि इसको ऐसा करें तो कैसा लगेगा।
हमारी बात ऐसी होनी चाहिए, जैसे मैं बहुत बार बोलती हूँ, जैसे अपने पैर में जब कांटा चुभता है हम कैसे निकालते हैं? एकदम से खींच के फेंकते हैं क्या? इतना धीरे, इतना धीरे कि मजाल है कि उसके, उससे हमको तकलीफ हो गया। वैसे ही जैसे अपने पैर का कांटा निकालते हैं, कोई भी बात हम किसी को भी बोल रहे वैसा बोलना चाहिए जैसे पैर का कांटा निकालते हैं, बस हर्ट ना हो, इतना सॉफ्ट और स्वीट बोले और अपनत्व के साथ बोले। उसके बाद भी उसके चेहरे में कुछ रिएक्शन हो रहा है, ये मत सोचो कि इतनी सी बात बोली और मैंने अच्छी बात बोली, शायद मेरा तरीका और अच्छा हो सकता था, मेरा वे और अच्छा हो सकता था। ठीक है, और क्वेश्चन क्या है?
अभी आपने बताया कि किसी के ऊपर क्रोध करने से या मारने से भी बंधन होता है, कसाई लगता है।
हम्म।
तो अभी मैं किसी और का नहीं, मैं अपना बताऊंगा। मेरे छोटे भाई हैं,
हम्म।
मैं खाते जाते मेरा हाथ घूम जाता है, पर उसमें किसी चीज का बंधन नहीं, मतलब मन में वो मुठभेड़ नहीं रहती है।
हम्म।
तो मन में कुछ ना हो और उसके लिए कभी माफी ना मांगा हो तो उसका क्या करें?
नहीं, ऐसी आदत को तो बदलना चाहिए। पहली बात, पहली बात बदलना चाहिए।
नहीं, वो बदलना तो बदल बदलना तो पड़ेगा, परंतु अब जो ऑलरेडी हो चुका है उसका पश्चाताप।
और यदि हाँ हो चुका है, हो चुका है तो इतना प्यार दो, जब भी जाओ उसके सिर के ऊपर हाथ फेरो, उसको इतना प्रेम दो कि वो भी भूल जाए और आप भी एक पश्चाताप, जितनी बार मारे ना आप उतनी बार उसके सिर पे प्रेम से हाथ फेरने का और एक भीतर से पश्चाताप का भाव आना चाहिए।
और आखिरी आखिरी प्रश्न जो आपने बोला शुरुआत में कि क्रोध का आगमन जो होता है मन के अंदर, अब मेरा ऐसा है कि मेरा जो क्रोध का आगमन है वो अंदर होता है, बाहर निकलता नहीं है।
हम्म, हम्म।
अब क्रोध का आगमन तो हो गया मन के अंदर, वो द्वेष तो पड़ गया है, तो उसका बंधन कैसे आता है, उसका पश्चाताप कैसे?
ठीक है, देखो क्रोध, अब जैसे गुस्सा आता है दूसरों की गलती पर,
नहीं, वो खुद की भी अगर कभी काम करते समय या कुछ, या कभी चिड़चिड़ाहटपन होता है जिसकी वजह से खुद के अंदर गुस्सा आता है, पर वो बाहर बयान नहीं होता है, वो अंदर ही अंदर भर जाता है।
नहीं, नहीं, खुद के ऊपर आ रहा है गुस्सा, गुस्सा किसके ऊपर आ रहा है?
जी, जैसे कि कुछ काम कर रहे हो, कुछ गलती हो गई हो, बट अब जैसे काम जो सही समय से खत्म करना था वो कर ना पाए, तो वो एक क्रोध की भावना आती है कि तुम इतना अ- आसान सा काम नहीं कर पाए तो आगे क्या करोगे, तो वो क्रोध की भावना हो गई।
हम्म। हम्म।
अब जैसे मेरी मातश्री ने मुझे कुछ बोल दिया कि यार ये तो तू कर सकता था, ये कैसे नहीं कर पाया, तो उनके ऊपर मेरा वो थोड़ा सा क्रोध आ गया कि यार मम्मी आप मेरे को क्यों समझा रहे हो, मेरा काम है, मेरे को पता है, हो गई गलती। तो वो क्रोध की भावना बाहर आई, तो पूरी भावना पूरी बाहर नहीं आई परंतु थोड़ा तो आया तो उसका राग द्वेष कैसे साफ
देखो, इसका तो सबसे पहले ये, यदि कोई काम कर सकते थे और कर नहीं पाए, टाइम से कर सकते थे नहीं कर पाए, हर एक इंसिडेंट एक लेसन होता है। हम उससे लेसन लें कि हाँ उसको मैं इस तरीके से करता तो ये टाइमली फिनिश होता। मतलब उस चीज को ही हम अपना प्रोग्रेस का साधन मान सकते हैं, बनिस्पत गुस्सा करके।
क्रोध कैसे शांत?
क्रोध ऐसा है सिद्धार्थ जी, क्रोध आता है हमेशा जब श्वास छोटा होता है, लंबा श्वास है उस समय आप गुस्सा करना भी चाहो तो भगवान भी आपको गुस्सा दिला नहीं सकता है। तो अपने श्वास को, ब्रीदिंग को जितना हम लंबा कर सकते हैं, जितना लंबा कर सकते हैं। और दूसरा, भाई भगवान नहीं है, दूसरों से भूल हो गई तो यही सोचो ह्यूमन बीइंग है, नथिंग। खुद से भी हो गई तो मैं कोई भगवान नहीं हूँ, ठीक है। और धीरे धीरे सोते समय पांच या सात बार बोल के सोना, मेरा गुस्सा शांत हो रहा है। उठने के साथ उसको रिपीट करना। आप पंद्रह दिन ऐसा कर लेते हो, सोलहवें दिन आपको लगेगा कि कुछ रिजल्ट सामने आया है। अपने पे वर्क करो। अपन वर्क करते हैं दूसरों पे, उसने ऐसा क्यों कहा, क्यों क्या। हालांकि अभी जो क्वेश्चन आप सब खुद से रिलेटेड पूछ रहे हैं, अपने को हम देखना शुरू कर दें, एनालिसिस करना शुरू कर दें, तो मैं सोचती हूँ ये विकास का रास्ता हमने पकड़ लिया है, रास्ता पकड़ लिया है। तो एक तो अफर्मेशन, ठीक है, और दूसरा डीप ब्रीदिंग, लंबा श्वास, ठीक है। और तीसरा एक कर सकते हैं, जैसे आत्मा का मूल स्वभाव है क्षमा। तो जब जब भी क्रोध आए तो ये सोचो कि क्रोध मेरा स्वभाव नहीं है, मैं विभाव में क्यों जा रहा हूँ। स्वभाव नेचर नहीं है, हाँ मेरा नेचर नहीं है, मैं मैं नेचर से हटके क्यों जा रहा हूँ। अपने घर में, जैसे आप मित्र के घर ज्यादा रहोगे अपने घर में, अपने घर में हम क्रोध में है मीन्स बाहर ज्यादा जा रहा है, मुझे अपने घर आना है, अपने स्वभाव में आना है। जस्ट ऐसा आप विजुलाइज कर सकते हो, चिंतन कर सकते हो, ठीक है। चलिए।